आदाब, thestraightline में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। Doda डिस्ट्रिक्ट में ग्राउंड को लेके जो है काफ़ी सारी दिक्कतें जो है बच्चों को आ रही है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये बच्चे खड़े हैं, काफ़ी सारी दिक्कतें इन बच्चों को आ रही है क्योंकि स्टेडियम इनको मिल नहीं रहा है, क्योंकि स्टेडियम में आए दिन जो है टूर्नामेंट होते जा रहे हैं और बच्चे जो है खेले तो खेले किधर। और उसके अलावा एक कॉलेज का ग्राउंड है, वहाँ पर भी बच्चों को खेलने नहीं दिया जा रहा है। उसी के साथ में बच्चे आप देख ही सकते हैं कि इस जगह बच्चे यहाँ पर खेल रहे हैं और बच्चे जब हमने इनके साथ बात की तो काफ़ी मुश्किलात का सामना इनको करना पड़ रहा है क्योंकि ग्राउंड नहीं है और ग्राउंड को लेके इन इन जगहों पे खेलना पड़ रहा है, जिसको लेके इनकी हालत आप देख ही सकते हैं बच्चों की कि काफ़ी खस्ता हालत में ये बच्चे जो है अभी हैं। हम कोशिश करेंगे पहले इनसे भी बातचीत करें, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। आपका नाम?
सलमान।
सलमान, आपसे जानना चाहूँगा कि कितनी दिक्कतों का आपको सामना करना पड़ रहा है।
पहली तो ये बात कि जहाँ अगर हम स्टेडियम जाते हैं खेलने तो वहाँ टूर्नामेंट लगे हैं आज तो वहाँ से हमें निकाल रहे हैं।
हम्म, हम्म,
और अब हम बचा है सिर्फ स्टेडियम में एक मतलब ये पूरे Doda में एक कॉलेज बचा है, वो है से ये कॉलेज बचा है, इसमें ये एक ही ग्राउंड है, स्टेडियम था, स्टेडियम में टूर्नामेंट लगे उसकी वजह से अब कॉलेज जा रहे हैं।
हम्म।
कॉलेज में इधर ये खेले नहीं दे रहे, इधर से भी निकाल रहे हैं। अब ये एक खेत बचा है जिसकी वजह से अब यहाँ मतलब जो जो बच्चा खेल रहा है इस दूर की वजह से वो बीमार भी हो रहे हैं ज़्यादातर, और वो ज़्यादातर खेल रहे और ज़्यादातर कपड़े भी ख़राब हो रहे हैं।
अभी अभी मैंने आपको देखा आप यहाँ पर खेल रहे थे तो डस्ट काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर थी, तो आपको कंटिन्यू मास्क को पहनना चाहिए था क्योंकि को-, कोरोना भी है और डस्ट भी है, आप बीमार भी हो सकते हो। तो आप मुझे बताइए क्या इस जगह पे आप अच्छे से खेल पाते हैं?
नहीं, हम इस जगह अच्छे से खेल नहीं पाते। यहाँ पर खड्डे भी है ज़्यादातर, ज़्यादा बॉल बच के सिर पे बच सकती है, ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं कर पाते हम अच्छे से यहाँ पर। और यहाँ पे ज़्यादा गंद है और ज़्यादातर यहाँ पे इन्होंने ये मिट्टी के ढेर डाले हैं, जैसे हमने यहाँ पे स्टार्ट किया था खेलना उस वजह से हमने मिट्टी मिट्टी के ढेर भी डाल दिए।
मतलब जब से आपने शुरू किया तब से ये ढेर भी शुरू हो गया यहाँ पर, यानी वहाँ पर भी मुसीबत, यहाँ पर भी मुसीबत बच्चों पर डाल दी।
हाँ, तब से यहाँ पे ढेर भी शुरू हो गए। हाँ, यही।
तो और भी बच्चे हैं, इनसे भी बातचीत करेंगे। आपका नाम?
अजीम।
अजीम, आपसे भी जानना चाहूँगा कि आपको कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
पहले तो दो साल पहले अब लॉकडाउन लग गया, उसके बाद हम खेल ही नहीं पा रहे थे, पढ़ाई सिर्फ ना बाहर निकल पा रहे थे। उसके बाद जब लॉकडाउन खुला, अब पढ़ा पढ़ पढ़ के इंसान डिप्रेस हो गया था। अब थोड़ा माइंड फ्रेश करने के लिए हम कॉलेज जाते थे खेलने, स्टेडियम गए वहाँ भी नहीं खेल पाते थे, जैसे इन्हें बताया यहाँ आए यहाँ भी नहीं खेल पा रहे हैं। अब जाए तो जाए कहाँ।
तो दो साल तो दो साल तो कोविड रहा पहले, दो साल में तो आप घर बैठे थे, ग्राउंड खुले नहीं थे।
अब हमारी
अब जब ग्राउंड खुले तो लेकिन ग्राउंड में आपके लिए जगह नहीं है, है? तो अब क्या चाहते क्या हो आप?
हम डीसी साहब से दरख्वास्त करेंगे और यहाँ कॉलेज के प्रिंसिपल से दरख्वास्त करेंगे कि वो हमें ग्राउंड दे खेलने के लिए।
हम्म।
यहीं।
तो यहीं पे कॉलेज में आपने खेलना है?
हाँ हाँ, कॉलेज में।
अच्छा, कॉलेज में आप आप देख सकते हैं कि बच्चों की डिमांड है कि कॉलेज में इनको खेलने दिया जाए क्योंकि स्टेडियम भी बंद है, कॉलेज भी बंद है, बच्चे जाएं तो जाएं किधर। आप देख सकते हो काफ़ी परेशान ये बच्चे हैं, काफ़ी दुखद ये बच्चे, और जिस जगह ये खेल रहे हैं डस्ट बहुत ज़्यादा है और इनका साफ-साफ कहना है कि जो ही हमने खेलना यहाँ पर शुरू किया, थोड़ा सा मैदान था यहाँ पर, यहाँ पर भी जो है मिट्टी के ढेर जो है डालना शुरू कर दिए। तो काफ़ी ज़्यादा परेशान ये बच्चे हैं। उम्मीद कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन Doda से, डीसी Doda से कि हमें जो है प्रॉपर ग्राउंड दिया जाए, हमें कॉलेज का ग्राउंड दिया जाए ताकि बच्चे खेले, क्योंकि डिप्रेशन का शिकार जो है अभी ये बच्चे यहाँ पर हुए। आप देख सकते हैं कितने छोटे छोटे बच्चे यहाँ पर है, इनसे भी हम बातचीत करेंगे। बेटा आपका नाम?
केशव शर्मा।
केशर, आपसे जानना चाहूँगा कि आप भी खेलते हो?
हाँ।
रोज़ खेलते हो?
हाँ कभी कभी आते हैं।
कहाँ खेलते हो?
हम इधर ही।
तो यहाँ पर आप खेल पाते हो अच्छे से?
हाँ थोड़ा थोड़ा।
अच्छी जगह ये खेलने की?
हाँ।
मज़ा आता है?
हाँ।
तो अब ये ढेर यहाँ पर क्या डाले यहाँ पर?
ये? पता नहीं।
हैं?
क्या ढेर?
हाँ?
ये ग्राउंड बनाना है इन्होंने।
अच्छा ग्राउंड बनाएँगे?
हाँ।
मतलब आपके लिए नया ग्राउंड यहाँ पर बना रहे हैं।
हाँ।
आप देख सकते हैं बच्चे खुश हैं कि नया एक ग्राउंड यहाँ पर जो है बन बनने को आ रहा है। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पर ग्राउंड नहीं बनना है, यहाँ पर कुछ और बनना है, जिसको लेके अब बच्चे जो है यहाँ से भी जो है दूर कर दिए जाएँगे और बच्चों को अब यहाँ पर भी खेलने को आगे आने वाले टाइम में नहीं मिलता। क्या बच्चे सब उम्मीद क्या करते हो आप यहाँ पर?
हम उम्मीद करते हैं टीसी साहब से और ये प्रिंसिपल से, ये कॉलेज के प्रिंसिपल से कि चार बजे के बाद हमें यहाँ पर खेलने दिया जाए और यहाँ पे जो ये काम लगा है इसको रुका दिया जाए कुछ वक्त के लिए।
यानी आपके लिए ग्राउंड नया बनाया जाए, यहाँ।
हाँ यहाँ ऊपर खेलने दिया जाए। अगर इन्होंने काम स्टार्ट करना है तो यहाँ पे काम स्टार्ट करें, हमें ऊपर दे खेलने बस ये।
कहीं ना कहीं खेलने दे पर खेलने दे।
हाँ बस।
तो आप देख सकते हैं बच्चे जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान है क्योंकि इनके लिए जो है अभी भी प्रॉपर ग्राउंड जो है Doda में नहीं है। Doda में ग्राउंड की कमी, क्योंकि ग्राउंड अगर है भी तो वहाँ पर आए दिन जो है मैचेस होते रहते हैं, जिसको लेके बच्चे जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान है। बच्चों को जगह नहीं मिल पाती और जहाँ पर जगह मिल रही है वहाँ पर भी बच्चों को अब निकाला जा रहा है। चलो कि बच्चे जिस जगह खेल रहे हैं आप देख ही सकते हैं, यही वो जगह है जहाँ पर बच्चे अभी खेल रहे हैं और इस जगह की जो हालात है काफ़ी खस्ता है, काफ़ी मुश्किलात का सामना इन बच्चों को यहाँ पर करना पड़ रहा है। लेकिन इन बच्चों के लिए कोई भी ग्राउंड जो है Doda में अभी मौजूद नहीं। आप देख सकते हैं जिस जगह बच्चे खेल रहे हैं रेत ही रेत है, मिट्टी ही मिट्टी है, डस्ट काफ़ी ज़्यादा इस जगह पे है और बच्चों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आ रही है और बच्चे आए दिन जो है बीमार होते जा रहे हैं क्योंकि सही ग्राउंड और प्रॉपर ग्राउंड ना होने की वजह से इन बच्चों को जो है मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इन बच्चों की अपील है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन Doda से और डिग्री कॉलेज Doda के प्रिंसिपल से कि हमें डिग्री कॉलेज Doda में खेलने दिया जाए या Doda स्पोर्ट्स स्टेडियम में खेलने दिया जाए, क्योंकि Doda स्पोर्ट्स स्टेडियम में जो है आए दिन टूर्नामेंट होते जा रहे हैं और जिसको लेके ये बच्चे जो है काफ़ी परेशान हैं क्योंकि बच्चों को वहाँ से बाहर निकाल दिया जाता है, जिसको लेके बच्चों को इन जगहों पे खेलना पड़ रहा है और इन जगहों की हालत आप देख ही सकते हैं कि किस तरह की हालात है। उम्मीद यही है कि आने वाले टाइम में, आने वाले कल में जो इन बच्चों के लिए प्रॉपर ग्राउंड इनको दिया जाए ताकि बच्चे जो है अच्छे से खेल पाए, क्योंकि बच्चे जो है हमारा भविष्य है, बच्चे जो है कल आने वाला फ्यूचर है और बच्चे जो है कल अपने देश के लिए, अपने इंडिया के लिए, अपने भारत के लिए जो है खेलने वाले हैं और यही बच्चे जो आगे आईपीएल और यही बच्चे जो है आगे लोकल लेवल पे भी खेलने वाले हैं। लेकिन तभी जब इनके पास जो है अच्छा ग्राउंड होगा, अच्छी प्रैक्टिस होगी और इनके पास जो है अच्छी सुविधाएँ होंगी। तो इसी के साथ दीजिए इजाज़त और जुड़ते रहिए thestraightline के साथ।